नमस्कार, आप देख रहे हैं newz world India. मैं हूं आपके साथ भारती सिंह। एंटरटेनमेंट स्पेशल में हम आपके लिए लेकर आए हैं bollywood से जुड़ी तमाम खबरें जो आपके फिल्म जगत से जुड़ी हुई हैं और आपको इन सभी खबरों से रूबरू कराएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं bollywood के दबंग Salman Khan से। bollywood के दबंग Salman Khan ने अपना 55वां बर्थडे मनाया। सलमान के जन्मदिन पर फैंस उनके घर के बाहर गैलेक्सी अपार्टमेंट के सामने हर साल जमा होते हैं, लेकिन कोरोना के चलते इस बार Salman Khan ने भीड़ न लगाने की अपील कर अपने फैंस का दिल तोड़ दिया। उन्होंने अपने फैंस से घर के सामने जमा न होने के लिए अपील की। उन्होंने बताया कि इस बार वो घर पर नहीं हैं, इसलिए उनके घर के बाहर भीड़ न लगाएं। सुपरस्टार Salman Khan ने अपने जन्मदिन पर करीबी दोस्तों के साथ पनवेल स्थित फार्म हाउस पर अपना बर्थडे सेलिब्रेट किया। उनके बर्थडे की तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल हो रही हैं। कोरोना महामारी की वजह से अक्षय कुमार और ट्विंकल खन्ना का christmas शायद कुछ फीका रहा। पूरी दुनिया में christmas सावधानी से मनाया गया। वहीं ट्विंकल खन्ना ने भी अपने सोशल मीडिया पर एक पुरानी तस्वीर पोस्ट करते हुए सोशल डिस्टेंसिंग की बात कही। इस फोटो में उनकी बेटी नितारा और पति अक्षय कुमार नजर आ रहे हैं। तस्वीर में अक्षय कुमार सेंटाक्लॉज बने हुए हैं। उनकी बेटी हाथ में गिफ्ट के पैकेट लिए हुए है। ट्विंकल ने इसके साथ कैप्शन में लिखा, इस साल मुझे लगता है कि सेंटा भी सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कर रहा है। इसके साथ ही उन्होंने christmas की बधाइयां और शुभकामनाएं दी। ट्विंकल खन्ना सोशल मीडिया पर काफी मजेदार पोस्ट करती हैं, साथ ही उनके कैप्शन भी मजेदार होते हैं। बीते दिनों उन्होंने एक तस्वीर पोस्ट की थी जिसमें उन्होंने वन शोल्डर ड्रेस पहनी हुई थी। वहीं अक्षय कुमार अपनी टी शर्ट को खींचकर उनके जैसा पोज बनाते हुए दिख रहे थे। Karan Johar की मुश्किलें कम होने की बजाय लगातार बढ़ती जा रही हैं। करण का एक केस खत्म होता नहीं है कि दूसरा तुरंत शुरू हो जाता है। अब एक बार फिर Karan Johar को दिल्ली हाई कोर्ट से समन मिला है। इस बार करण को उनकी film Gunjan Saxena the Kargil girl के लिए समन भेजा गया है। दरअसल Karan Johar की ये film Gunjan Saxena the Kargil girl शुरू से ही विवादों में रही। इस फिल्म को लेकर इंडियन एयरफोर्स पहले ही आपत्ति जता चुका है। अब इंडियन सिंगर राइट एसोसिएशन ने भी फिल्म निर्माता निर्देशक Karan Johar के प्रोडक्शन हाउस धर्मा प्रोडक्शन के खिलाफ एक केस फाइल किया है। सिंगर राइट एसोसिएशन ने अपनी शिकायत में कहा है कि Gunjan Saxena the Kargil girl में परफॉर्मेंस को कमर्शियली यूज किया गया है, जिसकी उन्हें रॉयल्टी मिलनी चाहिए। बार एंड बेंच की रिपोर्ट के अनुसार दिल्ली उच्च न्यायालय ने Karan Johar की धर्मा प्रोडक्शन को इसरा द्वारा दायर की गई याचिका के बाद समन जारी किया है। इसरा का कहना है कि फिल्म राम लखन का गाना ए जी ओ जी, फिल्म खलनायक का गाना चोली के पीछे क्या है और फिल्म कुछ कुछ होता है का गाना साजन जी घर आए को फिल्म में कमर्शियली यूज किया गया है। गौरतलब है कि 12 अगस्त 2020 को रिलीज हुई biopic Gunjan Saxena the Kargil girl इससे पहले भी विवादों में रह चुकी है। फिल्म की रिलीज के बाद इंडियन एयरफोर्स ने फिल्म में वायुसेना की गलत छवि को दिखाने के चलते आरोप लगाया था, जिसके बाद दिल्ली हाई कोर्ट ने फिल्म की स्ट्रीमिंग को रोकने की बात कही थी। हालांकि कोर्ट ने इससे इनकार कर दिया था।
बॉलीवुड के ग्रीक गॉड कहे जाने वाले सुपरस्टार एक्टर ऋतिक रोशन इन दिनों वंडर वुमन को लेकर काफी चर्चा में नजर आ रहे हैं। फिल्मों में वैरायटी के रोल करने वाले ऋतिक रोशन को पर्दे पर सुपर हीरो क्रिश के रोल में दर्शकों ने बहुत पसंद किया है। खुद भारत के सुपर हीरो कहलाने वाले ऋतिक रोशन कुछ समय पहले अपने परिवार के साथ वंडर वुमन देखने के लिए थिएटर पहुंचे थे। इस दौरान उनकी कई तस्वीरें सामने आई जो सोशल मीडिया पर वायरल हुई। इतना ही नहीं, ऋतिक ने वंडर वुमन का किरदार निभाने वाली एक्टर गेल से भी ट्विटर पर बातचीत की, जो फैंस का ध्यान खींच रही है। बता दें कि कुछ दिन पहले ऋतिक अपने परिवार के साथ थिएटर में वंडर वुमन देखने पहुंचे थे, जहां वो मास्क लगाए नजर आ रहे थे। ऋतिक की थिएटर की तस्वीरें सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रही थीं। फिल्म देखकर थिएटर के बाहर निकलने के बाद ऋतिक रोशन ने ट्वीट किया था, जिसमें उन्होंने लिखा था, अभी वंडर वुमन देखी, शानदार अनुभव रहा। मेरा बचपन का क्रश और मेरा पहला प्यार, यानी फिल्मों को बिग सिनेमा आईमैक्स के साथ अनुभव करना, इससे बेहतर कुछ नहीं हो सकता। धन्यवाद। गौरतलब है कि ऋतिक रोशन के इस ट्वीट ने न सिर्फ उनके फैंस का ध्यान खींचा, बल्कि वंडर वुमन का किरदार निभाने वाली गेल का भी ध्यान खींच लिया। उन्होंने ऋतिक के ट्विटर पर रिप्लाई किया, मुझे खुशी है कि आपने फिल्म का मजा लिया ऋतिक, आपको और आपके परिवार को छुट्टियों की शुभकामनाएं। अब फैंस को वंडर वुमन और क्रिश के बीच हुई बातचीत काफी पसंद आ रही है। ऋतिक और गेल के इस ट्विटर चैट पर फैंस खूब प्रतिक्रिया दे रहे हैं। इतना ही नहीं, लोग तो ऋतिक और गेल को फिल्म में साथ देखने की भी इच्छा जाहिर कर चुके हैं। फैंस इन सुपरस्टार्स की बातों से काफी एक्साइटेड नजर आ रहे हैं। बॉलीवुड स्पेशल में फिलहाल इतना ही। जुड़े रहिए newz world India के साथ। धन्यवाद।